कंगना रनाउट से जुड़ी एक शौकिंग खबर सामने आई है 24 जनवरी को पंगा के रिलीज से पहले कंगना पर चलाया गया जनता की अदलत पर मुकदमा कोट में हुआ धमाकेदा ड्रामा कंगना के गवा बन कर कोट में शाहिद कपूर को होना पड़ा मौजूद दकपिल शर्मा शो की बात कर रहे है जहां इस बार कंगना रनाउट अपने टीम के साथ मुवी पंगा को प्रमोट करने आई और यहां फूटे हसी के गुबबारे जहां कंगना पर चला जनता का मुकदमा जजज बनी शुमना चक्रवर्ती इस अदालत में कंगना के अपोजिशन वकील बने सनी देओल याने की आपके चहिते कीकुशारदा और कंगना के वकील बने अरोरा सहब याने की कपिल शर्मा इस दौरान काफी हसी मजाग का माहौल बना अपने अपने केरेक्टर्स में सभी ने कंगना और ओडियन्स को खूब गुद गुदाया लेकिन फिर इनके एपिसोड के बीच आये शाहिद कपूर वो भी कबीर सिंग बनकर याद हो तो कंगना ने शाहिद के साथ फिल्म रंगून में काम किया था और तब एक किसिंग सीन को लेकर कंगना ने शाहिद पर नेगेटिव कमेंट्स किये थे एपिसोड में असली वाले शाहिद नहीं बलकि चंदन प्रभाकर आये जो शाहिद का किरदार कबीर सिंग बनकर आये और फिर हुआ हसी का हंगामा ये एपिसोड होने वाला है फुल ओन एंटर्टेन्मेंट से भरा कितने एक्साइटेड है आप कंगना का कोटरूम ड्रामा देखने के लिए पोस्ट करिए अपने कमेंट्स